नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से। दोस्तों यहाँ पर अपडेट्स को लेकर के बात करेंगे। तो जैसा कि हमने आप सभी को पहले बता दिया था कि पिछले सप्ताह में भी ज़्यादा उम्मीद थी, लेकिन आपको फाइनली कल जो है lower 2019 मुख्य परीक्षा की रिवाइज्ड आंसर की देखने को मिल गई। और जितना मैंने उम्मीद किया था दोस्तों, उससे भी ज़्यादा कॉमन अंक और प्रश्नों के उत्तर में विकल्प में बदलाव किए गए हैं। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सभी के नंबर बढ़े होंगे, किसी के नंबर घटे नहीं होंगे। मैं भी हो सकता है किसी का अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ हो, लेकिन ज़्यादातर या मुझे लग रहा है लगभग लगभग सभी के नंबर बढ़ने चाहिए थे। तो जो भी आपके नंबर में परिवर्तन हुए हैं दोस्तों ओवरऑल मार्क्स में आप लोग कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बता देना। कल आप सभी को मैं इसकी सूचना नहीं दे पाया था कुछ व्यस्तता की वजह से। अब देखिए lower 2019 रिवाइज्ड आंसर की की बात जो है कट ऑफ में थोड़ा सा परिवर्तन होने वाला है। जब भी कॉमन अंक मिलते हैं कट ऑफ में परिवर्तन बिल्कुल 100% होता है। साथ ही साथ दोस्तों Result Date को लेकर के भी अच्छी खबर है lower 2019 को लेकर के। आगे हमारे जितने भी भाई हैं जूनियर असिस्टेंट 2016 परिणाम का वेट कर रहे हैं या फिर डीबी का वेट कर रहे होंगे JA 2019 या फिर मंडी परिषद वाले में, या lekhpal भर्ती परीक्षा तिथि को लेकर के, वन रक्षक forest guard वाली एग्जाम डेट को लेकर के, या फिर agta भर्ती को लेकर के। तो आप सभी वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। कितना समय आपके पास है तैयारी करने के लिए। दोस्तों lower 2019 के लिए कट ऑफ के लिए मेरा एक निवेदन है आप सभी से, जितने भी आप उम्मीद करता हूँ सभी लोगों ने अपने रिवाइज्ड आंसर की के बाद जो है ओवरऑल अपने मार्क्स कैलकुलेट कर लिए होंगे नेगेटिव मार्किंग को हटाने के बाद। और इसमें जिनके प्रश्न पहले से सही रहे होंगे उन प्रश्नों पर कॉमन अंक मिलने से फिलहाल में आपके नंबर पर कोई कोई उस पर परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन जिनके वो प्रश्न पहले से गलत रहे होंगे तो यहाँ पर कॉमन अंक मिलने से आपके नंबर बढ़ गए होंगे, ये फ़ायदा हुआ है। शिफ्ट टू वालों को ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। और ये उम्मीद करता हूँ पीडीएफ आप सभी ने देख लिया होगा। यहाँ पर अगर आपको फिर भी देखना हो तो आप हमारे upsssc के फेसबुक पेज पर जाएंगे, वहाँ पे आपको मैंने पूरी पीडीएफ डाल रखी है, या फिर Telegram Channel पर चले जाएंगे तो वहाँ से आपको पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। तो एक बार आप सभी लोग lower 2019 के लिए कितने आपके अब नंबर बन रहे हैं आप लोग कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों कट ऑफ को लेकर के अभी मैं थोड़ा सा समय लूँगा ताकि आपको जो भी कट ऑफ बताई जाए बिल्कुल सटीक लगभग लगभग कट ऑफ उसी के आसपास जानी चाहिए जो भी मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा, और पदों के अनुसार भी मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा अलग अलग सभी कैटेगरी के लिए। रिजल्ट दोस्तों मेरे हिसाब से इसी महीने में भी उम्मीद है। रिवाइज्ड आंसर की के बाद रिजल्ट में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए। 19 कल कल को आपका रिवाइज्ड आंसर की आया, 10 दिन का समय ले सकते हैं, छोटी सी भर्ती है। और मुझे लग रहा है कि अगर इस महीने आपका रिजल्ट अगर नहीं आता है lower 2019 का, तो फरवरी में चुनाव से पहले 100% इसका रिजल्ट जारी किया जा सकता है, और वो भी दोस्तों फरवरी के फर्स्ट वीक तक, उससे आगे नहीं।
ठीक है। तो कुल मिलाकर के चौदह से पंद्रह दिन का समय मान के चलिए और इसी महीने में ही इसका रिजल्ट जारी होने की ज़्यादा संभावना है। रीज़न इसके पीछे का समझिए आप लोग कि जितने भी परीक्षाएं अभी एक तीस तारीख को परीक्षा करवाने वाले थे और छः को परीक्षा होने वाली थी फरवरी में, सारी परीक्षाएं जो है इन्होंने स्थगित कर दी हैं कल दो नोटिस जारी करके, और कोई परीक्षा इन्हें करवानी है नहीं। तो जब कुछ और काम यहाँ पर नहीं करना है, फिलहाल में कोई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं करना है, तो ऐसे में क्या करेंगे ये लोग कि जो रिजल्ट पेंडिंग है वो रिजल्ट जारी कर दे। जूनियर असिस्टेंट का रिजल्ट है, ठीक है, तो जूनियर असिस्टेंट वाले अभ्यर्थियों के लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी आपको जल्द मिलने वाली है। बिल्कुल आप लोग परेशान मत होइए, शायद एक से दो दिन, इससे ज़्यादा वेट न करना पड़े, ठीक है। तो जो भी प्रक्रियाएं आपकी हैं पेंडिंग, क्योंकि एग्ज़ाम कोई करवाना नहीं, कोई विज्ञापन नहीं आना नहीं है, तो ऐसे में यहाँ पर या तो एग्ज़ाम कैलेंडर जो एग्ज़ाम डेट है अन्य भर्तियों को लेकर के वो जारी किए जाएंगे, और जो रिजल्ट पेंडिंग है या जिनके आंसर की आने थे, अभी जिसकी एक आंसर की देखेंगे पहले भी आई हुई थी, आ, उसका भी रिजल्ट बहुत जल्दी पब्लिश किया जाएगा। अभी दो दिन पहले की नोटिस है। तो अब फिलहाल में यूपी ट्रिपल एस सी में यही सब भर्तियों पर काम होने वाला है। और चुनाव से पहले कहीं ना कहीं यहाँ पर, हालांकि इसकी कोई अब ये बैनर पोस्टर के माध्यम से तो नहीं, लेकिन एक कहीं ना कहीं संदेश जा सकता है जनता में कि हमने भर्तियाँ देखी, यहाँ पर आचार संहिता में भी भर्तियाँ चल रही हैं। हालांकि उसको लेकर के आचार संहिता के अंतर्गत ही वो चीज़ें बता पाएंगे, ना कि नियुक्ति पत्र वगैरह वितरण में आई सब चीज़ें हो सकता है कि संभव ना हो, लेकिन अपने स्तर से रिजल्ट जो है जारी किए जा सकते हैं। आचार संहिता में परिणाम जारी किया जा सकता है, मेरे हिसाब से इसमें कोई समस्या नहीं। अगर होगी भी तो चुनाव आयोग से अनुमति लेकर के चीज़ें की जा सकती हैं। lekhpal और forest guard के लिए, इन दोनों के लिए दोस्तों एग्जाम डेट बहुत जल्द UP triple S C schedule करने जा रहा है। और मेरे हिसाब से दोस्तों अभी देखिए मार्च के लिए एक एग्जाम डेट इन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है, संभवतः मार्च के लिए ही है। और अप्रैल, मार्च अप्रैल से जो परीक्षाएं इनकी है वो होनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि संभवतः जो है जुलाई तक फिर से पीईटी एग्ज़ाम या अगस्त तक लेट से लेट, क्योंकि एक साल के लिए ही वैलिड है तो उसके रिजल्ट की डेट से माना जाएगा जो पीईटी का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था। तो इसलिए जुलाई के, जुलाई से हो सकता है कि पीईटी की प्रक्रिया फिर से स्टार्ट कर दें ये लोग, और अगस्त या फिर सितंबर में फिर से पीईटी के एग्ज़ाम अगस्त तक ही करवाने के चांस हैं। पिछली बार की तरह हो सकता है कि इस बार लेट ना हो, रिजल्ट आने में जल्दी आ जाए। तो ऐसे में दोस्तों मार्च अप्रैल मई तक जितने भी एग्जाम्स होने हैं जो पेंडिंग है, विशेष करके जो वन रक्षक forest guard का, अब देखिए इसमें वीडियो वाले भी होंगे, हालांकि अभी वीडियो को जो डिवीजन बेंच का ऑर्डर है कोर्ट का, अभी उसको चैलेंज करने की तैयारी चल रही है सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इसके भी री एग्जाम की डेट यानी जो प्रेफरेंस है, वरीयता है आयोग की तरफ से या सरकार की तरफ से होगी, होनी चाहिए वीडियो और forest guard की, क्योंकि ये दोनों पुरानी भर्तियां हैं। वीडियो 2018 की भर्ती है, पूरी प्रक्रिया होने के बाद से फिर परीक्षा होने जा रही है। forest guard 2019 की भर्ती है, इसकी परीक्षा अभी तक नहीं हो पाई है, तो इसकी परीक्षा प्रेफरेंस है। और lekhpal की भी भर्ती परीक्षा बहुत जल्द आयोजित करवाई जा सकती है। संभवतः दोस्तों मार्च अप्रैल मई तक ये तीनों परीक्षाएं, या फिर मार्च से अप्रैल तक। अभी फ़िलहाल में आप लोग मार्च और अप्रैल को ही डेट मान के चलिए कि मार्च और अप्रैल में किसी भी डेट को आपको इन तीनों ही परीक्षाओं के एग्जाम डेट देखने को मिल सकते हैं। भले से इन महीनों, इन इन मंथ में मार्च अप्रैल में यूपी ट्रिपल एस सी अन्य भी परीक्षाएं करवा रहा हो, लेकिन ये परीक्षाएँ भी करवाई जा सकती हैं। और ये भी उम्मीद है दोस्तों कि अब यूपी ट्रिपल एस सी में जो है सुस्ती का दौर समाप्त हो चुका है, अब सुस्ती का दौर नहीं आना चाहिए। अब कार्य जो है लोक सेवा आयोग से कम से कम सीखिए कि एक वर्ष में तेईस परीक्षाएं करवा, तेईस भर्तियां करवाने जा रहे हैं। तेईस भर्तियां, एक दो नहीं, तेईस भर्तियों की जो परीक्षाएं हैं या फिर उनके विज्ञापन है या प्री हो, मेंस हो या रिजल्ट हो, यानी सब मिला करके तेईस भर्तियाँ वो कंप्लीट करेंगे एक साल में, जो भी उनकी प्रक्रिया है कैलेंडर के हिसाब से। तो कम से कम यूपी ट्रिपल एस सी भी दस पंद्रह कम से कम क्लियर यहाँ पे क्लियर करें, ये उम्मीद करते हैं इनसे। तो ये कुल मिलाकर के आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना थी। और agta वाले जो अभ्यर्थी हैं आपके लिए भी प्रक्रिया बहुत जल्द देखने को मिल सकती है, ज़्यादा समय आपके लिए नहीं लगना चाहिए, क्योंकि वैकेंसी जो भी अधियाचन पहले के प्राप्त हुए हैं उनके आधार पर इस भर्ती का इस भर्ती की जो प्रक्रिया है वो भी बहुत जल्द आगे देखने को मिल सकती है। तो आगे के जो भी अपडेट होगी, जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी होगी, आप सभी को समय समय पर हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तैयारी आप लोग करते रहिए, lekhpal हो, चाहे वन रक्षक हो, चाहे वीडीओ के लिए हो, चाहे A G T A G T A के लिए हो, तैयारी आप लोग करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।